हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में पैंसनर्स, फैंमिली पैंसनर्स, एस बलेज करमचारियों के लिए मैं बहुत सारी बड़ी ब्रेकी नियूस यह बोल सकते हैं मैं उनके लिए भड़ी खबरे लेकर आया हूं, बड़े अपडेट्स लेकर आया हूं, जिने उन्हें जानना बहुत ही इंपोर्टैन्ट है, जिहां दोस्तों जिन्हें उनको जानने से बहुत सारी शीज़ें हल हो जाएंगी, solve हो जाएंगी और बहुत सारी updates में देने वाला हूँ पुरी वीडियो में last तक बने रही है और अगर चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा साथी साथ आप हमारे वीडियो की latest notification के लिए घंटे के निसान को जरूर प्रेस करिए तब ही आपके पास हमारे वीडियो की latest notification आप आएगी और आप हमारे वीडियो की इसी तरीके से आगे भी watch कर पाएंगे पहली बड़ी खबर में आपको देने वाला हूँ आपकी पैंसर में बड़ोतरी से लिकर के साथी साथ दूसरी जो बड़ी खबर है दूसरी बड़ी खबर है वो मैं आपको आठवेतन आयोग पर देने वाला हूँ तीसरी बड़ी खबर है आपके DLC यानि की Digital Life Certificate पर देने वाला हूँ बहुत बड़ा एक Office Memorandum आया है क्या के Changes हुए हैं सारी चीज़े बताने वाला हूँ साथी साथ जो Next बड़ी अपडेट है वो मैं आपको Fixed Medical Allowances पर देने वाला हूँ आप सभी को पता है कि Fixed Medical Allowances को के रूप में आप सभी को एक 1000 रूपे मिलते हैं जिससे उनके आपकी पूर्ती नहीं हो पाती है या जो आपकी Family Pension या बोल सकते हैं पारिवारिक Pension है वो 9000 रूपे तै की गई है साथ वेतनायों के Recommendations के हिसाब से इस तरह हैं अब इसकड़ी में ऐसे कयास लगा जा रहे हैं कि आसमान चूती महंगाई के दोर में सरकार देश बर के लाकों Pensioners को Pension में बरोत्री का तौफा दे सकती है जिहां दोस्तों एक जो प्रिंट मीडिया में छपी खबर के अनुसार इस बात की चर्चा पिछले लंबे समय से कई सेन सिब्ट लंडाई मन्त्री से लोग सवा में Pension या पारिवारिक Pension रासी बढ़ाने के सवाल पर एक लिख तर दीया है क्या लिखेत उत्तर दिया है सरकार ने बोला है, कि लोग सवा में लिखेत उत्तर में नियुन्तम रासी नो जार रुपेता है इससे उन्होंने आगे बताया कि अभी देशवर में 44 लाक से जादा पैंसन धारक हैं और जिसके लावा 20 लाक से अधिक पारिवारिक पैंसन धारक हैं इन पैंसन धारकों पर बितवर्स 2022 ते इसमें सरकार का काफी करोड़ रुपे खर नहीं है तो मैंने पहले भी बताया था कि लोग सवाब में पूछा गया था इस कोश्चन में गोश्चन पूछा गया था कि क्या सरकार सात्यों बेतनायों के हिसाब से जो पैंसन और फैमिली पैंसन की नियुन्तम रासी नो जार रुपे तैक ही गई ती उसके बढ़ोत्री नियुन्तम रासी जो बेसिक है वो नो जार रुपे से आगे बढ़ाया जा सके उन्होंने यह भी काया कि इसमें अभी 664 लाग से लेकर पैंसन धारक हैं उनसे रिलेटेड होई भी कई सारी चीज में अपडेट आई हैं मैं आपको अपडेट भी देता हूं दूसरा बड़ रोप्र आपको सके इसींटर नहीं तो एक हजार रुपे के रूप में मिलते हैं OPD Medicines के खर्चे के रूब में लेकिन ऐसे मैं पैंसर्स और फैमिली पैंसर्स की यूनियन और फैडरेशन ने लगता सरकार से रिक्वेस्ट की थी कि इसमें जो है करमचारियों इस्पेसलि जो पैंसर्स और फैमिली पैंसर्स है उनका फिक्स्ट मेडिकल अलाउंसे एक हियार रूपे से बढ़ा करके तीन हियार रूपे किया जाए अनकि मिनस्ट्री ओफ हैल्थ और फैमिली वेलफेर की तरफ से एक आंसर भी आया है उस आंसर में क्लियर ली मैंसर्स किया गया है कि वो पूरा जो मैटर है यानि कि एक यह रूपे से बढ़ा करके तीन हियार रूपे करने का जो पूरा मैटर है उ मैटर अंडर और बाकरी में पैंसर और फैमिली पैंसर को जो फिक्ष्ट मेडिकल अलाउंसेस है उसमें बड़ उत्री होती है तो यह पैंसर के लिए बहुत ज्यादा राहात की खबर हो सकती है तो आप हमें कमेंट करके बताएगा कि आपके इसाब से कितने रुपे जो आ रही है आठो मेडियमा भी खबरे आ रहे हैं केंदी कर्मचारियों और पैंसर धारक इस उमीद में बैठे हैं कि सरकार जल्द इस पर फैस्ता ले सकती है अब सरकार के वित राजमंत्री मिस्टर पंकर चोधी ने आठो बेतन आयोग लाने पर राज स्वाब में एक लिखित जवाब में अब बैतन आयोग की जो साब की है उन्हें ने कहा है कि केंदी कर्मचारियों और पैंसर के लिए आठोशना आयोग लाने का अभी कोई चर्चा सरकार के अंदर नहीं चल रहे हैं, उन्हें कहा कि सरकार सेर्ली स्ट्रक्चर में दस साल से पहले बदलाव करने पर कोई बीचा नहीं कर रही है हाँ सरकार की योजना प्रदर्शन के आधार पर शैली और इंसेंटिव देने की है इस पर अभी काम किया जा रहा है या जिस आप से प्रिंट मीडिया में खबरे आ रही है सरकार आठो बेता नायोग ना लेकर आए इसके जगह पर दूसरे जो अप्सन है उन पर सरकार की योजना प्रदर्शन यानि कि आपकी पर्फॉर्मेंस के आधार पर आपकी शैली और इंसेंटिव देने की बात किया सकती है जैसे कि और अधा अर्गनाइस सेक्टर में काम होत सब्सक्राइब नायोग लाया गया था लेकिन अब जो है चर्चा इस जो रूपर है कि आठोवेता नायोग सरकार इस पर लेकर आएगी या कोई और इस पर अल्टरनेटिव सरकार देखने को मिल सकता है आना कि मुझे नहीं रगए कि दोजार शब्वीस से पहले कोई बीड इस टाइब से होता है क्योंकि इसमें डिया वर ढोठ बडी रोल प्लेकरता है क्रूशल रोल प्लेकरता है उसके बाद इन सारी चीजों पर सरकार बिचार कर सकती예요 जोल कि पर्फॉर्फंर्मेंस की बेसे़ और प्र सली और इंसेंटिटिव देने की बात सब्सक्राइब अन बड़ी खबर की तरब लेकर चलते हैं वह आ रही है आपकी फिट्मेंट फेक्टर पर आप सभी को बता है कि आपको फिट्मेंट फेक्टर है वह 2.57 गुना है और उसी की बेसिस पर आपकी सेल्ली और पैंसन आपको प्रोवाइड की जाती है एसे में सातु में तनायोग की इकमेंटेशन के हिसाब से कर्मचारी की बेसिक सेल्ली 18,00 रूपए तैक की गई थी और साती साथ पैंसनर और फैमिली पैंसनर की बैसिक जो फैंसन है वो 9,000 रूपए तैक की गई थी मेकिन आप खबरे आ रही है कि सरकार जो है फिट्मेंट फ जाती है तो पैंसर्स और फैमिली पैंसर्स को बहुत जादा रहात मिलने की उमीद जताई जा रही है जानकर यह लिए आपको बता दूँ किसका फाइदा जो है करमचारी को भी बहुत ज्यादा मिल सकता है तो कि फैटमेंट फैक्टर बढ़ने से करमचारियों के साथ में पै चैनल को सब्सक्राइब करेगा